वेल्कम टू यूर चैनल क्रियेट आन वर्ल्ड दोस्तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें आने वाली लेटेस्ट वीडियो के लिए बैल अकर बटन जरूर दबाएं और लाइक करें शेर करें तो दोस्तो चलिए एक बार फिर एक और शानदार वीडियो की सुरुआत करते हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मरैकल 99.1 सूपर फूड के एक सही खाने के तरीके में इसको खाने का सही तरीका क्या है और अगर आप इसको सही तरीके से सेवन नहीं कर रहे हैं तो इसके जो रेजल्ट हैं वो आपको बहुत फास्ट नहीं मिलेंगे और कहीं न कहीं ये गलतियां जो इस प्रोड़क्त को खाते समय जो लोग कर जाते हैं इसकी वज़े से उन्हें रिजल्ट कम मिलते हैं आप कभी कभी मिलते भी नहीं है तो आए जानते हैं एक सही तरीका क्या है दोस्तो तीन सवाल यहां पर खड़े होते हैं आपके कैपसुल खाने का सही तरीका क्या है पानी कितना पीना चाहिए और कितने capsule से start करना चाहिए ये तीनों ही सवालों का आज आपको जवाब मिलने वाला है तो लास्ट तक आपको बने रहना है वीडियो में कि वीडियो बहुत ही interesting होने वाली और ये वीडियो आप और आपकी team के लिए भी बहुत ही useful रहेगी capsule खाने का सही तरीका जब आप सुबह उठते हैं सुबह उठकर आपको खाली पेट एक पोस्टिक नास्ता आपको यहाँ पर लेना है पोस्टिक आहार आपको यहाँ पर लेना है जब आप सुबह उठते हैं तो आपको चाय का सिवन बिल्कुल भी नहीं करना ये आपको खासकर दिहान दखना है जब हम सुबह उड़ते हैं तो दोस्तों हमारी बॉड़ी के अंदर हमारी small intestine के अंदर कुछ ऐसे bacteria होते हैं जिनको good bacteria बोलते हैं जो हमारे सुबह सुबह हमारी पाचन क्रिया को तंदृस्त बनाने का काम करते हैं यदि उस समय हम अपने खाली सुबह के समय है अगर हम अपने पेट में कुछ भी ऐसा डालते हैं जो हमारी बॉड़ी के लिए बड़ा हामफुल है जिसमें चाय एक बहुत बड़ा रोल अदा करती हैं तो चाय का सेवन बिलकुल न करें इसके लावा कुछ आप फल ले सकते हैं कोई भी एक फल जैसे सेव है या कोई अच्छा कोई भी आप फ्रूट ले सकते हैं उसमें आपके बाड़ी को बहुत अच्छी अनर्जी मिलेगी या आप नारियल पानी का भी इस्तमाल कर सकते हैं इसके लावा आप ड्राइ फूट उसके एक घंटे बाद या 45 मिनेट बाद आपको दो कैपसुल का सेवन करना है मिराकल 19 के सेम कंडिशन साम के खाने के बाद भी आपको एक घंटे बाद दो कैपसुल का सेवन करना ऐसा नहीं है कि आप 10 बजे अगर खाना खा रहे हैं तो आप कोशिश करें कि इस capsule को आप 7 बजे तक खा लें उससे पहले आप कुछ अच्छा खा पी सकते हैं इसके लावा आप बात करते हैं खाने का ये सही तरीका है इसके लावा हम बात करते हैं, पानी कितना पीना चाहिए, तो दोस्तों यह सब depend करता है हमारी दिन चरिया के उपर, अगर आप कुछ ऐसा काम करते हैं, जिसमें आपको पसीना लिकलता है, कुछ hard working करते हैं, जो सरीर की महरत जिसके अंदर होती है, तो automatically आपकी body पानी मांगती हैं और पानी आप अच्छा खासा पी लेते हैं, लेकिन अगर आपके दिन चरिया ऐसी नहीं है, आप office वर्क करते हैं, तो आपको थोड़ा धिहन देना होगा और पानी का 7 आपको ठीक ठाक करना होगा, क्योंकि यह जो product है दोस्तों हमारा, यह बहुत ही जबरदस्त cleansing आपक आपको रिजल्ट आने वाले, कोशिश करें कि आप 10 से 12 लीटर नॉर्मल इस्तिती में पानी पी लें, और पानी अगर जैसे अभी सर्दियां हैं, तो सर्दियों में आप अच्छा गुनगुना पानी पी सकते हैं, थंडे पानी का 7 बिल्कुल भी न करें, फ्रीज में रख करें ना देखें, जो सामानी अस्तिती निमीं आप एक कैपसूल सुबह और कैपसूल साम से स्टार्ट करना चाहिए, और एक हफ़ते के बाद आप इसको दो कैपसूल सुबह और 2 कैपसूल साम तक ले जा सकते हैं, ये सब आपको आपको बाड़ी का रिसपॉन्स देखना ह होता है क्योंकि अभी क्या होता है ये प्रोड़क्ट जब आपकी बॉड़ी के अंदर जाकर क्लिंजिंग का काम करता है तो थोड़े reflection होते हैं according to reflection हमें अपकी इंडोस को बढ़ाना है reflection क्या होते हैं इसके उपर एक अलग से वीडियो आपको मिल जाएगे लेकिन फिलाल आप एक कैपसुल सुभे का साम से स्टार्ट करिए और उसके बाद दो सुभे और दो साम पर ले जाएगे लेकिन एक होती है दोस्तों ऐसा मानने अस्टिती क्रिटिकल कंडिशन क्रिटिकल होते हैं ऐसे में आपको बहुत ही कम दोस्ते सको सार्ट करना है सामने वाले की पूरी की पूरी बॉड़ी को एनलाइज करिए उसकी प्राब्लम को एनलाइज करिए एनलाइज करने के बाद आप उसको एक कैपसुल से स्टार्ट कराईए बॉड़ी का रिस्पॉंस जरूर उस condition के बारे में एक बार discussion करें ऐसा माननी अस्टिती में आपको अच्छे से analyze करने के बाद ही capsule देना चाहिए और या उसकी dose बढ़ानी या घटानी चाहिए तो ध्यान देनी योगे बात है दोस्तों क्या है अब लास्ट में आपको यह मैं पता रहा हूँ ध्यान देनी योगे बात है यह है कि यहां पर आपको बहुत जो critical conditions होती है उसके लिए थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा और पानी की quantity कितनी है capsule किते हैं यह सब आपको normal condition म साम आप दे सकते हैं लेकिन ऐसामानी अस्तिती में थोड़ा सा analyzing करिए थोड़ा सा आप जाँच परताल करिए उसके बाद इस capsule को दे सकते हैं तो यह थी दोस्तों हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि capsule खाने का सही तरीका क्या है और दिन में सुबह से साम तक आप अपने खाने पीने का अच्छी चीजों का ध्यान रखें गलत चीजों का सिवन बिलकुल न करें जो आपकी बाड़ी के लिए हाम फूल है जैसे साम के समय हम तली बुनी चीजे बहुत जादा खालेते हैं या हम चाबल खालेते हैं धाई खालेते हैं केला खालेते ह आपको बचना होगा ये बहुत जरूरी important बाते थी जो मुझे आज आपसे शेर करनी थी तो बहुत-बहुत शुक्रिया बहुत-बहुत धन्यवाद लास्ट तक हमारी इस वीडियो को देखने के लिए इसके लावा और वहुत सारी वीडियो आपको हमारे इस से रिलेटिड जानकारी से मिलती रहेंगे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें और आने वारी लेटिस वीडियो के लिए बैल अकान का बटन जरूर दमाएं धन्यवाद